उभी नवाइट किया गया बताईए वो आने को तयार है जो मुख्य पक्षकार थे मगर चंद कटरपंथी वोटों की तिजारत की गला काट प्रतिस परधा में कॉंग्रेस और कॉंग्रेस गोत्र के सारे दल कॉंग्रेस की परंपरा के सारे दल आज हाहाकार मचाने को तयार है तो आपने एक हिंदी में कहवत सुनी होगी न कि मुद्दई सुस्त गवाचुस्त यहां तो मुद्दई साथ में आके खड़ा हो गया है मगर इसके बावजूद इन लोग के मन में अभी भी वह लोब दिखाई पढ़ रहा है तो मैं कह सकता हूँ कि एक कहवत होती है कि राम नाम कड़वा लगे और प्यारा लागे दाम तो दुविधा में दोनों गए न माया मिली न राम इस पश्ट कर देना चाहता हूँ इस प्राण पृतिष्ठा का बहिश्कार करके कॉंग्रेस पार्टी और कॉंग्रेस की परंपरा कॉंग्रेस गोत्र के जितने दल है उन्होंने इस पश्ट कर दिया है कि वो राजनेतिक दृष्टी से निश्पान तो होते ही जा रहे थे अब उनकी पृतिष्ठा भी समाप्त हो गई श्री नरेंद्र मोदी जी के पृतिया आपके मन में जो भी इर्शा है द्वेश है इन्फिरियाटी कॉंप्लेक्स है उसको लेकर आप भारत के विरोध तक चले जाते थे आज भगवान के विरोध तक चले गए इसलिए मैं ये भी स्पष्ट करना चाहता हूँ कि एक बार फिराम जन्भूमी ट्रस्ट ने जब इन्वाइट किया था तो उन्हें सद्बुध्याई होती तो शायद वो अपने पूर्व कर्मों का परिशकार करने के लिए आ जाते है वैसे कॉंग्रेस पार्टी के अंदर ही कई नेता इसका विरोध कर रहे है क्योंकि शायद उनके मन में ये भी हो वो जो एक पुराना भजन है ना मैली चादरोड के तेरे द्वार पे कैसे आऊं क्योंकि इतने पाप किये हुए हैं उन्होंने परन्तो आज उस पाप के परिमारजन का वसर था वो भी आपने छोड़ दिया है तो इसके लिए मैं रामचरीद मानस की एक चौपाई कहता हूँ कि आकाश से जल मतब जो बादल है अम्रत तुले जल क्योंना बरसा दें बेंत का जो वर्क्षोता ना उस पर फूल नहीं उकते कभी बेंत पर फलो फूल नहीं आते बैंबू जिसको कहते हैं उसी प्रकार विरंच अर्थात ब्रम्हा जी के जैसा भी आपको योग्य गुरू मिल जाए फिर भी जो मूर्क लोग होते हैं इसे शब्दशाना कहा जाए मूर्क लोग होते हैं उनके हर्दे में चेतना नहीं उत्पन होती तो कहा गया है जदपि सुधा बरसा ही जलद ठूला ही पला ही नबेद जो गुरू मिला ही विरंच चिसम मूरक हर्दे नचेत